नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज मैं छोटी बूटी का एक बेहद खूबसूरत और aasan design लाई हूँ, जिसे आप gents sweater में, लेडीज़ Cardigan में, jacket में, कोटी में, Bachcho ke sweater में, सॉक्स में, शूज़ में, किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे, कैप में, हैट में, चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। बनाना बहुत ही आसान है, बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें दो के मल्टीपल फंदे चाहिए, यानी ऐसे जोड़े जोड़े में हमें फंदे चाहिए। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छे लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद आप पहली लाइन में पहले फंदे को बुनना चाहे तो आप बुन लें, स्लिप करना चाहे तो आप स्लिप कर लें, बाकी फंदों को सीधा बुन लें। इस लाइन में यदि आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप बढ़ा लें। पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। तो पहली लाइन में हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। तो इस लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो हमने दूसरी लाइन में सभी फंदों को उल्टा बुन लिया। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ से। तो इस लाइन में हम डिज़ाइन डालना शुरू करेंगे। तीसरी लाइन से हम डिज़ाइन डालेंगे। तो ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से। तो पहले फंदे को हम या तो सीधा बुन लें या फिर स्लिप कर लें। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे और दो फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा बुन लेंगे और फिर इन्हीं दोनों फंदों को ऐसे बैक लूप से सीधा। फिर से देखिए, ऊन के धागे को हम अपनी तरफ करेंगे, दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक और दो, और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे। अभी हमें इन्हें गिराना नहीं है। अब ऊन को दूसरी तरफ करेंगे और फिर इन्हीं दोनों फंदों में ऐसे बैक लूप से यानी पीछे की तरफ से एक सीधा फंदा बनाएंगे। तो दो फंदे से हमने दो फंदे बना लिए, यानी फंदे न कम हुए न ज़्यादा, दो फंदे से दो फंदे बन गए। अब इसे हम गिरा देंगे। अब फिर उनको अपनी ओर करेंगे और फिर दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक और दो, दो फंदों को एक साथ लिया, उल्टा बुना, फिर इसे हमें गिराना नहीं है, ऊन को पीछे की तरफ करेंगे और इन्हीं दोनों फंदों में पीछे की साइड से हम एक सीधा फंदा बना लेंगे। तो देखिए दो से हमने दो फंदे बना लिए। अब इसे हम गिरा लेंगे, फिर उनको अपनी ओर करेंगे, दो फंदों को एक साथ लेंगे, दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर उनको पीछे की तरफ ले जाएंगे और फिर इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे। तो पहली बार हमने उल्टा बुना, फिर इन्हीं दोनों फंदों में दूसरी बार सीधा, फिर उनको अपनी ओर करेंगे, दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनेंगे। तो ये हमने उल्टा बुनते हुए एक फंदा बना लिया। अब उनको पीछे करेंगे और फिर इन्हीं दोनों फंदों में पीछे की साइड से एक सीधा फंदा बना लेंगे। तो एक बार हम दो फंदों को एक साथ ले रहे हैं, एक बार उल्टा बुन रहे हैं, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार सीधा। तो इसी तरह हम दो दो फंदों को एक साथ लेंगे और दो फंदों से दो फंदे बनाएंगे, एक बार उल्टा, फिर इन्हीं में दूसरी बार सीधा। दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक बार उल्टा बनाएंगे और एक बार सीधा, उल्टा फिर सीधा। लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब देखिए दो दो के ग्रुप में फंदे। अब हम रॉन्ग साइड में हैं और ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है, तो दूसरी लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। पहला फंदा बुनना चाहे तो आप उल्टा बुन लें या तो स्लिप कर लें। शेष सभी फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। रॉन्ग साइड से हमें हर लाइन में सभी फंदों को उल्टा बुनना है। डिज़ाइन हमारा सिर्फ सामने की तरफ से बुना जाएगा।
तो हमने रॉन्ग साइड से सभी फंदे बुन लिए, उल्टा बुन लिए। अब हम फिर सामने की तरफ आ गए हैं और ये हमारा तीसरा लाइन है। तो पहली लाइन में हमने पहले फंदे को स्लिप कर लिया था। अब की हम एक फंदा और सीधा बुन लेंगे, यानी ये हमारे दो फंदे हो गए। अब उनको अपनी ओर करेंगे और देखिए दो फंदों को हम एक साथ लेंगे। अब ये देखिए ये दो दो फंदे थे, तो अब की एक इस डिज़ाइन से और एक दूसरे डिज़ाइन से, दोनों से हम एक एक फंदे लेंगे और एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर इन्हीं फंदों में एक बार सीधा। अब देखिए एक फंदा हम इस डिज़ाइन से लेंगे और दूसरा फंदा दूसरे डिज़ाइन से, और दोनों को एक साथ लेते हुए ऊन को पहले हम अपनी तरफ कर लेंगे, दोनों को एक साथ लेते हुए एक बार उल्टा बुनेंगे और फिर पीछे की तरफ से एक बार सीधा। अब ये जो हमारा डिज़ाइन है, अब की डिज़ाइन दोनों के बीच में बनेगा। अब देखिए ये डिज़ाइन है, तो अब की हमें इन दोनों के बीच में बनाना है, यानी इन दोनों फंदों में। तो दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे और पहले हम उनको अपनी ओर कर लेंगे, इन दोनों फंदों को एक साथ लेंगे, एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार पीछे की तरफ से सीधा। तो दो ही फंदों का डिज़ाइन है और इन्हीं दोनों फंदों को हमें बार बार दोहराना है। दो ही फंदे का डिज़ाइन है, इन्हीं दोनों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। अब देखिए लास्ट में दो फंदे हमें बचे हैं, तो इन दोनों फंदों में हम डिज़ाइन बना लेंगे, एक बार उल्टा और एक बार सीधा, और फिर रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं चार लाइनों को हमें दोहराना है और ये खूबसूरत सा डिज़ाइन बनता चला जाएगा। देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा।
4 लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है और डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.